देवनगरी सिरोही में बही योग की गंगा। योग ऋषि परम पूज्य स्वामी रामदेव जी महाराज के परम शिष्य पूज्य स्वामी डॉक्टर परमार्थ देव जी, मुख्य केंद्रीय प्रभारी भारत स्वाभिमान एवं पतंजलि योग समिति के पावन सानिध्य में एक दिवसीय निःशुल्क इंटीग्रेटेड योग शिविर का आयोजन आज सिरोही के प्रथमेश गार्डन में संपन्न हुआ। परम पूज्य स्वामी जी ने योग की बारीकियों को समझाते हुए योगिक जॉगिंग, सूर्य नमस्कार, सूक्ष्म व्यायाम, योगासन, प्राणायाम, ध्यान और योग की अनेक क्रियाओं को करवाया। हम योगिक जॉगिंग का अभ्यास देख रहे हैं। योगिक जॉगिंग का अभ्यास हमको करना चाहिए। शरीर में रक्त संचार का प्रवाह बढ़ाता है योगिक जॉगिंग। सिरोही का प्रथमेश गार्डन आज योग की गंगा बही, योग की बयार चली आज प्रथमेश गार्डन में। सिरोही के अनेक योग साधक आज इस योग शिविर में पहुंचे। स्वामी जी ने अपने इस योग सत्र के दौरान योग का महत्व समझाया। स्वामी जी ने समझाया कि योग क्यों जरूरी है, योग कितना जरूरी है और योग के अभाव में योग नहीं करने से हम किस तरह से रोगी हो जाते हैं। योगी बनने की आज आवश्यकता है। हम हम देख सकते हैं कि हर उम्र का व्यक्ति योग साधक बन सकता है, हर उम्र का व्यक्ति योग कर सकता है। आज स्वामी जी ने एक आह्वान भी किया, योग के कार्यकर्ताओं की बैठक भी ली, जिसमें अधिक से अधिक योग की कक्षाएं, निरंतर योग की कक्षाओं पर जोर दिया।
आप देख सकते हैं एक लय ताल के साथ किस तरह से साधकों ने योग किया और सहज भाव से किया, मुस्कुराते हुए किया, आनंद में मग्न होते किया, पूरा मनोयोग से योग किया, जिसमें अनेक महिला पुरुष, बच्चे और वरिष्ठ जन भी पहुंचे, क्योंकि योग विद्या ही ऐसी है, इसको किसी भी उम्र का व्यक्ति कर सकता है। बस एक जरूरत है प्रत्येक योग साधक के लिए कि प्रातःकाल हम हर दिन योग करें। हम संभव हो तो योग कक्षाओं में जाकर योग करें। और सिरोही में कई पार्क हैं जहां योग की कक्षाएं चलती है और बाकी पार्कों में भी चल सकती है। आज स्वामी जी ने योग के माध्यम से स्वस्थ रहने का सूत्र समझाया। योग को जन जन तक पहुंचाने के लिए एक आह्वान किया, एक योजना बताई और उस योजना के तहत अधिक से अधिक योग शिविर या योग कक्षाओं के माध्यम से योग शिक्षक तैयार कर एक व्यक्ति दस को तैयार करे, दस व्यक्ति सौ को तैयार करे, तो हमारा काम सहज हो सकता है। इंटीग्रेटेड योग शिविर जिसमें एडवांस योग की बात समझाई, आप देख सकते हैं किस तरह से योगिक जॉगिंग के बारह अभ्यास साधकों ने किए। परम पूज्य डॉक्टर परमार्थ देव जी महाराज ने आज योग के गूढ़ रहस्य भी समझाए। जीवन के लिए योग कितना जरूरी है, इस बात को बार बार समझाने की कोशिश की। सिरोही के साधकों को एक संकल्प तो लेना ही चाहिए कि हम नियमित रूप से प्रातःकाल जल्दी उठकर नींद का मोह त्याग कर, आलस्य को छोड़कर हम योग करें।
आज योग का महत्व पूरा संसार जान गया है। कोरोना ने योग के महत्व को बहुत अच्छी तरीके से समझा दिया है। योग हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, हमारे अंदर लचीलापन लाता है, हमारे इंटरनल ऑर्गन्स को स्वस्थ बनाता है। योग से हम सिद्धि प्राप्त कर सकते हैं। स्वामी जी ने कुछ युवाओं के लिए दंड बैठक का अभ्यास भी बताया। हमारा मांसपेशीय तंत्र, मस्कुलर सिस्टम, आप देख सकते हैं स्वामी जी कितनी ऊर्जा से योग कर रहे हैं, दंड कर रहे हैं, दंड बैठक कर रहे हैं। ये हमारी हमारी परंपरागत व्यायाम है। आज भी गांवों में बहुत सारे बच्चे करते हैं। पहलवानों की ये पसंदीदा अभ्यास है। बस जरूरत है हर सुबह की शुरुआत योग, आयुर्वेद और स्वदेशी के साथ इस नारे को बुलंद किया। बहुत सारी बीमारियों को योग क्योर कर देता है। शिविर में पूज्य स्वामी डॉक्टर परमार्थ देव जी ने हृदय रोग, ब्लड प्रेशर, डायबिटीज, मोटापा, गैस, कब्ज, कमर दर्द, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस, एलर्जी, दमा, अस्थमा, माइग्रेन, डिप्रेशन, मानसिक तनाव, जोड़ों का दर्द आदि रोगों के निवारणार्थ
और
योग करवाया।
धीरे धीरे सूक्ष्म व्यायाम कर लें या फेफड़े के लिए हो जाएगा। छोटी उंगली के नीचे वापस आ जाइए, छोटी उंगली के नीचे जो ऊंचा हिस्सा है इसको यहां से यहां तक दबाएंगे तो ये आपके जो है गैस, आपकी अपच, आपकी खट्टी डकार, आपके लीवर, आपकी आंतों के लिए बहुत लाभकारी है। इसको आप हजार बार ऐसे धीरे धीरे दबाइए, दर्द हो तो और दबाइए, इससे भूख लगेगी, इससे आपका पाचन तंत्र अच्छा रहेगा, इससे आपका लीवर अच्छा रहेगा। ऐसे धीरे धीरे उत्तमता से करना, थकना नहीं, रुकना नहीं, ऐसे। और जिनको धातु रोग है, बहुत समस्याएं हो जाती हैं, स्त्री हो या पुरुष हो, युवा हो या युवती, तो जिनको मूत्र विकार है, पेशाब में जलन है, बहुत समस्याएं हो जाती हैं, तो समस्या हो तो ये चार अंगुलियों के बीच में, चार अंगुलियों के बीच का हिस्सा दबाएं तो ये मूत्र विकारों के लिए अत्यंत लाभकारी। इधर कपालभाति भी कर रहे हैं और इधर ऐसे आप एक्यूप्रेशर भी कर रहे हैं। इसी का नाम इंटीग्रेटेड है। इधर यज्ञ हो रहा है, योग हो रहा है, मूल बंध भी लगा है और एक्यूप्रेशर भी हो रहा है, कपालभाति भी हो रही, मन भी शांति पड़ रही, वो उसको वो नैनो, उसका नैनो टेक्नोलॉजी है ये। तो इससे जो पूरे वातावरण में स्वच्छता, पूरे वातावरण में एक पॉजिटिविटी आती है और सारे फंगस, सारे बैक्टीरिया, सारे रोगाणु नष्ट हो जाते हैं। इसलिए ये पूरा नेचुरोपैथी और ये सारी चीजें जब करते हैं तो इंटीग्रेटेड योगा प्रैक्टिस हो जाती है। दोनों हाथों में आप ऐसे करते रहिए, आप तो बैठ गए, इसको करिए, इससे लाभ मिलेगा आपको। ऐसे इसको आपको स्वयं अनुभव हो रहा होगा, अनुभव हो रहा है कि नहीं? आप बोलते नहीं, बड़े अच्छे हैं। हाँ, इसको धीरे धीरे करते रहिए और तुरंत इसका लाभ मिलता है। जिनको माइग्रेन रहता है, सिर दर्द रहता है, बच्चों को भी, जो पढ़ते हैं बच्चे, उनका सिर दर्द होने लगता है, कभी सर्दी हो जाती है, बड़ों को भी कभी सर्वाइकल, कभी सियाटिका, कभी कुछ कभी कुछ। तो उनको अंगूठे के हिस्से को पूरा दबाना चाहिए। अगर माइग्रेन है तो अंगूठे को पूरा दबाइए ऐसे।
स्वामी जी ने सात प्राणायाम करवाए, कपालभाति से लेकर अनुलोम विलोम, भ्रामरी प्राणायाम, मानसिक शांति के लिए भ्रामरी प्राणायाम का अभ्यास हमको करना ही चाहिए। भ्रामरी प्राणायाम, ओम उद्गीत का अभ्यास करवाया, ध्यान का अभ्यास करवाया। अगर मैं सार में कहूं तो आज योग का कम समय में जो हमको जितना योगाभ्यास चाहिए वो सारा करवाया। बस हमको जरूरत है नियमित योगाभ्यास की। हम नियमित योग कक्षाओं में हम खुद योग कक्षा लगाएं और सिरोही में इस तरह की कक्षाएं चलती भी हैं।
उद्गीत प्राणायाम, गहरे श्वासों के साथ।
स्वामी जी ने एक उत्साह के साथ योग कक्षाओं की संख्या बढ़ाने का आह्वान भी किया।
आप देखते रहें एक अनंत की यात्रा। देवनगरी के देव दर्शन सिरोही टेम्पल्स के माध्यम से मैं राजेंद्र नरुका योग शिक्षक होने के नाते, योग साधक होने के नाते मैं इतना कहूंगा, एक बहुत पहले मैंने एक कविता सुनी थी, योग साधना जगत में जानो सुख का द्वार, योगी को कहते सभी अखिल विश्व सरताज। सिर पर छाता योग का नहीं सताती धूप, भूप प्रजा के होत हैं योगी उनका भूप। योगी को संसार में नहीं सताते रोग, सरल व्यक्ति की औषधि करिए केवल योग। जीवन में सुख से रहे अंत परम गति होए, अमर नाम अपना करे सो योगी कहलाए। हवन की पूर्णाहुति के साथ योग सत्र का समापन हुआ। पुनः आज के योग शिविर में भाग लेने वाले सभी साधकों को मेरा प्रणाम। ओम ओम ओम।